Prayagraj में उमेश पाल हत्याकांड में बड़ा खुलासा हुआ है। बताया जा रहा है कि sabarmati jail में बंद atiq Ahmed के कहने पर बरेली जेल में उमेश पाल की हत्या की साजिश रची गई थी। बता दें, इस जेल में atiq Ahmed का भाई अशरफ बंद है। बरेली जेल में अशरफ अहमद से मिलने के बाद शूटरों का नाम और पूरा प्लान तय हुआ था। वहीं आपको बता दें, पुलिस ने उमेश पाल हत्याकांड में सदाकत को गिरफ्तार किया था। सूत्रों के मुताबिक वकील सदाकत के हॉस्टल रूम में ही बाकी शूटरों की मीटिंग हुई थी। पूछताछ में सदाकत ने बताया कि sabarmati jail में बंद atiq Ahmed ने उमेश पाल की हत्या की साजिश रची। उसके कहने पर दो लोग बरेली जेल में बंद अशरफ से मिलने पहुंचे थे, जहां शूटरों का नाम और हत्या का पूरा प्लान तय हुआ था। बताया जा रहा है कि यूपी STF ने बरेली जेल में अशरफ से मिलने वालों का ब्यौरा मांगा है। बरेली में डीएम और एसएसपी ने जेल में छापा भी मारा। इस जेल में atiq Ahmed भी पहले बंद हो चुका है। बता दें, बरेली डीएम और एसएसपी ने अशरफ समेत सभी बैरक की तलाशी ली और अशरफ से मिलने वालों की जांच के आदेश दिए। बरेली जेल में बाहुबली atiq Ahmed का भाई पूर्व विधायक अशरफ अहमद को जिस बैरक में रखा गया है, वहां हाई अलर्ट रखा गया है। बता दें, इस घटना के बाद से सुरक्षा को भी बदला जा चुका है। अशरफ अहमद की निगरानी बढ़ाने के आदेश दिए गए हैं। STF की टीम ने भी बरेली में डेरा डाला है। इसके अलावा कई अन्य सुरक्षा एजेंसी भी बरेली में तैनात की गई हैं। चर्चा यह भी हो रही है कि atiq Ahmed के भाई और अन्य कई कैदियों को बरेली से शिफ्ट करके दूसरी जेल में भेजा जा सकता है। हालांकि इस संबंध में बरेली प्रशासन की ओर से कोई भी बयान जारी नहीं हुआ है। बता दें, प्रयागराज में शुक्रवार को उमेश पाल और उसके गनर की बदमाशों ने गोली मारकर हत्या कर दी। उमेश पाल राजूपाल हत्याकांड में एक मुख्य गवाह था। उमेश पाल अपनी गाड़ी से उतरे ही थे कि बदमाशों ने उन पर ताबड़तोड़ फायरिंग कर दी। इस दौरान उनकी और उनके गनर की गोली लगने से मौत हो गई। बदमाशों ने इस हत्याकांड को 44 सेकंड में अंजाम दिया। बता दें, उमेश की हत्या का आरोप atiq Ahmed पर लग रहा है। ऐसे ही तमाम जानकारी के लिए बने रहिए inkhabar.